नमस्कार दोस्तों, kudrati jadi बूटियों में दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक नया दिव्य पौधा लाया हूँ, चमत्कारिक पौधा जो औषधि गुणों से भरपूर है। दोस्तों आप लोग जानते तो होंगे, आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन आप लोगों को उसके जो औषधि गुण होते हैं उनके बारे में नहीं जानकारी है। दोस्तों लोग समझते हैं ये खरपतवार है और खरपतवार समझ के पैरों से कुचलते चले जाते हैं या उखाड़ के फेंक देते हैं। तो वो नहीं जानते हैं लोग कि इसका क्या काम है, किस प्रकार का फ़ायदा है इसका, है, कितने लाभ हैं इसके इस खरपतवार में। तो दोस्तों आज मैं एक दिव्य पौधे के बारे में बता रहा हूँ आपको जो इस प्रकार से है। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, और बेल आइकन वाली जो घंटी वाला बटन होता है वो दबा दें, और दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो दोस्तों चलिए मैं आपको उस पौधे से अवगत कराता हूँ किस प्रकार का पौधा है और दोस्तों कौन सा पौधा है। तो दोस्तों
दोस्तों ये खरैटी का पौधा है दोस्तों, ये आप देख रहे होंगे, इसको खरैटी कहा जाता है। इसके दोस्तों आप पत्ते देख लें किस प्रकार के पत्ते होते हैं। देखिए दोस्तों किस प्रकार के इसके पत्ते होते हैं। दोस्तों अभी इसमें फूल नहीं आया है, इसलिए मैं आपको फूल नहीं दिखा पा रहा हूँ किस प्रकार का फूल होता है इसका। तो आप इनके पत्ते देख लें खरैटी के, किस प्रकार से दोस्तों इसके पत्ते होते हैं, पहचान लें दोस्तों। ये देखिए आप किनारों पे हल्के आरीदार कटे हुए होते हैं, आप देख रहे होंगे। तो इसका आकार थोड़ा पान की तरह है देखने में पत्तों का। और देखिए काफ़ी सारे हैं यहाँ पे, तो इनको पहचान लें दोस्तों किस प्रकार के ये हैं। और भी हैं दोस्तों यहाँ पे। ये दोस्तों खरैटी है दोस्तों। ये दोस्तों एक प्रकार की बला होती है, ये दोस्तों बला कहा जाता है इनको। तो दोस्तों ये एक बार इस प्रकार की एक बला होती है, जैसे कि बहुत सारी बला है, नाग बला है, भूमि बला है, अति बला है, Rajbala है, महाबला है। तो दोस्तों ये उन्हीं की एक वैरायटी है, उन्हीं की एक जाति है। तो दोस्तों मैं इनके फ़ायदे बताऊंगा किस प्रकार के दोस्तों फ़ायदे। तो दोस्तों चलिए मैं इनके कुछ फ़ायदे बताता हूँ, इनके फ़ायदे किस प्रकार से हैं। तो दोस्तों खरैटी के जो जड़ होती है, जड़ का चूर्ण दो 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 ग्राम चम्मच सुबह शाम पीने से सभी प्रकार के मूत्र विकार में लाभ होता है दोस्तों। स्त्री हो या पुरुष सभी के लिए, जैसे पेशाब में जलन या किडनी व गुर्दा में दर्द व सूजन या फिर किसी प्रकार का संक्रमण हो, सभी में लाभ मिलता है दोस्तों। दूसरा फ़ायदा दोस्तों इसका ये है बवासीर के लिए खरैटी का पंचांग का चूर्ण सुबह शाम सेवन करने से बवासीर व कब्ज दोनों में आराम मिलता है। दोस्तों तीसरा फ़ायदा इसका यह है, ताकत के लिए इसके पंचांग का काढ़ा शहद मिलाकर दूध के साथ मिलाकर देने से ताकत, बल, वीर, शीघ्र पतन, नपुंसकता, वजन आदि बढ़ता है और लाभ होता है। और दोस्तों चौथा फ़ायदा इसका है अधिक ताकत के लिए इसकी जड़ का चूर्ण घी व दूध के साथ सेवन करने से हड्डियां मजबूत होती हैं और बुढ़ापे में भी ताकत आती है दोस्तों। दोस्तों और इसका पांचवा फ़ायदा इस प्रकार से है दोस्तों, टीबी के लिए अगर किसी व्यक्ति को टीबी है या टीबी हो गई है तो इसके लिए मैं बताता हूँ। फेफड़ों में कमजोरी है या फेफड़े ख़राब हो चुके हैं दोस्तों, तो इसके पंचांग का चूर्ण लेने से बहुत लाभ होता है, ताकत बल प्रदान करता है। कहते हैं महाभारत के समय में कहा जाता है इस खरैटी या बला के पौधे को भीम खाते थे, इसलिए उनमें कई हाथियों की ताकत रहती थी। तो दोस्तों ये बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है, इसका सेवन करें आप लोग और इसको दोस्तों पहचान लें ताकि ये खेतों की मेड़ों पर मिल जाता है। ये ज़्यादातर बारिश के मौसम में ही मिलता है दोस्तों। बारिश के मौसम में हर जगह खेतों की मेड़ों पर उग जाता है। तो दोस्तों इसका आप सेवन करें दोस्तों, इसका लाभ उठाएं। तो मैं आप आपसे विदा लेता हूं, मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ, किसी अन्य जानकारी के साथ दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।